हलो आर्वान आम रमेश विसाथ और वालकम यू ओल अन बिहाफ अब अभीपसन अभीपसा टीम इन आज की स्विडियो लेक्चर में हम दिस्कुस करने वाले हैं एसे राइटिंग के बारे में एसे राइटिंग क्या होता है इसका महत्व क्या है इसके स्ट्रक्चर या फॉर्मिट कैसे तैयर किया जाते हैं और देखेंगे कि कौन-कौन से एसे आपके पिछले एर में आए हुए है और कौन-कौन से एसे आपके अगले आने वाले एर में तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि एसे राइटिंग का महत्व क्या है एसे राइटिंग क्या होता है तो एसे राइटिंग जो होता है एसे राइटिंग इट मिन्स नीवन लेखन है जिसमें हमें किसी टॉपिक पे टॉपिक वाइज उसके बारे में लिखने होते हैं इसका मह जानते हैं उस topic के बारे में, हमारी जो grammar है, वो कितनी अच्छी है, strong है या नहीं है, हमारे पास कितनी अच्छी vocabulary है, तो इन सारे चीज़ों को चेक करने के लिए ही essay writing की questions अकसर exam में पूछा जाते हैं, अब हम जान लेते हैं कुछ steps जिसके द्वारा हम essay writing को काफी easy बना सकते है तो वो step है, determine your purpose for writing the paper, जब भी आप paper लिख रहे होते हैं, तो सबसे पहले आप determine करिए, निर्धारित कीज़े कि आप किस purpose से इस topic के बारे में writing कर रहे हैं दूसरा है write down everything and anything about your topic, अपने topic के बारे में हर एक चीज़े, जितनी भी चीज़े आप जानते हैं, जितनी भी चीज़े आप समझते हैं, उनको आप write down करिए, क्योंकि यदि आप write down करते हैं, तो इससे क्या होता है, कि हमारे धेर सारे हमारे जो अंग है, वो work करते हैं, तो हम write down करनी चाहिए, तीसरा है organize your thoughts, अपनी जो सोच है उसको organize करिए, ज्यादर स्यादर सोच है चीज़ों के बारे में, अपने दिमाग में thoughts लाइए, विचाल लाइए, start writing, then take a step back, और उसके बाद आप start करे, writing करने के लिए, step by step, फिर आगे बढ़िए, और पीछे जो चीज़े हैं, जो भी topics के बारे में, आप लिख रहे हैं, उन चीज़ों को आप एक बार ध्यान से देखिए, grade your own paper, और swim अपने paper को आप grade करिए, तो इस तरह से आप इन कुछ steps को follow करके, आप essay writing बड़ी ही आसानी से लिख सकते हैं, बड़ी आसानी से कर सकते हैं, अब हम देख लेते ह हैं कि essay के कौन-कौन से मुख्य parts होते हैं, essay के मुख्य रूप से three parts होते हैं, कौन-कौन से, एक होता है हमारा introduction, जिसमें हम उस topic के बारे में एक्तम अच्छे से बताते हैं, intro करते हैं, उनका परिचाय करते हैं, next होता है body, यानि जो essay की body है, वो कैसी रहे है, किस तरह से रहे इस तंदर्व में, और third part है, वो है conclusion, यानि ऐसे के य हम बात करें, तो essay की three parts है, जो कि मुख्य रूप से हैं, अब बाताती हैं कि essay writing हम कैसे करें, किस तरह से करें, ताकि हमें पूरे के पूरे नमबर मिलें, तो देख लेते हैं, हम essay writing कैसे करेंगे, ताकि हमें पूरे के अब इस से रिलेटेड आपको एसे लिखने हैं तो एसे के लिए लिखा जाता है कि आप लगभग धाईश वर्ट में लिखिए तो आप चाहे तो धाईश वर्ट के आसपास लिख सकते हैं इससे ज्यादा भी चलेगा ठीक है लेकिन आपको बहुत अच्छे से आसानी से लिख सेटमेस होता है रूप रेखा यानि मसया यानि आपको सब से पहले रूप रेखा त्यार करने होगा यहीं इससे लिखते समय आपका जोаться & page फ्रेंट पेज में आपको सिनोप्सिस लिखने हैं तो यह हो गया सिनोप्सिस उसके बाद आप जो है क्या लिखेंगे अब आप लिखेंगे इंट्रोडक्शन नमबर डाल करके आप लिख सकते हैं इंट्रोडक्शन सबसे उपर में आपको लिखना है इंट्रोडक्शन और सबसे लास्ट में आपको लिखना है conclusion, क्या लिखना है, conclusion, तो यह हो गया आपका last और सबसे first में introduction. बीच में body, अब body में क्या क्या चीज़े लिख सकते हैं, body में धेर सारे चीज़े आप लिख सकते हैं, जैसे कि आप wonder of science के बारे में लिख रहे हैं तो introduction हो गया, introduction में क्या के चीज़े लेख सकते हैं जैसे science के बारे में This age is age of science, without science we cannot imagine our life जैसे कि आप जो भी चीज़े आप use करते हैं, जो भी है, आपको science के बारे में आपको क्या करना है, वर्णन करना है Science की सुर्वात कब से हुई, जब से मानवने यहां जन्म लिया है, जब से मानव का प्रादुर्भा हुआ है, इस प्रित्वी में, इस अर्थ हमें तब से science की जो विकास है उसको हम मान सकते हैं तो ऐसा आपको क्या करना है, एक introduction देना है, और introduction को आप सिर्फ और सिर्फ एक ही paragraph में लिखेंगे ठीक है, conclusion को भी एक ही paragraph में लिखेंगे, ज्यादा paragraph नहीं लिखने हैं बाकि जो body है, body की जब बात आते हैं, तो उसमें आप दो paragraph में भी लिख सकते हैं एक paragraph में भी लिख सकते हैं, ठीक है यह depend करता है हमारे topic के उपर, अब हम बनाते है topic, अब topic हम कैसे बना सकते हैं, यह तुरही introduction, फिर आप डालजे next, अब wonder of science के बारे में हम लिख रहे हैं, तो हम जो है उसके बारे में लिखेंगे, जैसे science in our daily life, अब हमारे daily life में science की क्या भू इसके बारे में हम English में आसान सब्दों का यूज करके लिखेंगे, जैसे हमें हमारे पास जितनी भी vocabulary है, उसके according हम लिखेंगे, कुछ-कुछ grammars का यूज करेंगे, इसके अलावा active voice, passive voice का यूज करेंगे, आप जैसे conjunction का यूज करते हैं, तो sentence क्या हो जाता है, थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, conjunction में जैसे आप जो भी चीज़ेंगे, जैसे but हो गया, किन्तों परंतों करके, इसके अलावा जैसे what हो गया, and हो गया, इस तरह के conjunction का आप यूज करेंगे, जैसे although का यूज हो गया, त तो यह जो conjunction है, conjunction के यदि हम यूज करते हैं, तो जो sentences हो काफी प्रभावी बनता है, तो ऐसी आप कुछ-कुछ conjunction को याद रखें, उन conjunction का आप use करें, as for as, as soon as, as much as, ऐसे इस तरह के जो conjunction हैं, उनका आप use करें, ताकि sentence आपको काफी अच्छा लगे, और आकर सक लगे, तो conjunction क यूज करें, grammar, vocabulary, तो इन सारे चुझों का यूज करके, आप जो है, इनके बारे में लिखें, कि जैसे science का यूज हम daily life में कैसे करते हैं, किस तरह से करते हैं, जो भी चीज़े हम यूज करते हैं, जो भी हम पहने हुए हैं, सुबा से लेकर साम तक, जो भी हम करते हैं, जो तक कि आप जो mobile में देख रहें वीडियो को, तो यह किस की दिन है, science की दिन है, यह जो board है, यह जो electricity है, किस की दिन है, science की दिन है, तो इसी के बारे में आपको बड़ी ही आसानी से लिखने हैं, यहां तक कि जो घड़ी है, यह भी किस की दिन है, science की दिन है, तो इन सारे च हम science in electricity लोगतो हैं फूर्थ आप क्या लिख सकते हैं फूर्थ आप लिख सकते हैं WiFiwow कं स्पेव में कंप्योटन ते ससे लिख सकते हैं कंप्योट का फील्ड में स्पैब chaotic उसके बाद आप लिख सकتे है entertainment entertainment आज की डेट में science की बिना आप entertainment करें नहीं सकते जैसे मोबाइल से आप video game खेलते हैं computer से video game खेलते हैं कई सारी चीज़ें आप क्या करते हो entertainment की लिए करते हो न वीडियो बगारा देखते हो तरह था कि हसी मजाक वाले वीडियो देखते हैं तो इंटर्टेन्मेंट किस से कर रहे हैं साइन्स की वज़े से कर रहे हैं तो ये इंटर्टेन्मेंट ये भी हो गया तो ये भी किसकी दिन है साइन्स की दिन है पहले जवाने में होता था कि लोग जब फिजिकली खेला करते थे लग गया है साइन से करने लग गया है तो इनी चीज़ों को आपको बताना है उसके बाद आप क्या लिख सकते हैं और भी आप कई सारी चीज़े लिख सकते हैं लेकिन आपको एडवेंटेज भी लिखना है एडवेंटेज इस तरह से लिख सकते हैं एडवेंटेज इस एडव क्या लाव है और क्या-क्या नुकसान है डिस एडवेंटेश-क्या है जैसे आज की दिठमी गो ला बारूद कई सारे चीजह ज our है तो कई लोगों की जान जाती है परियावरन काटे जा रहे है है किस तरह से science boon है एक वर्दान की भाती है और किस तरह से science as curse science science जो है वो एक अभिसाब की तरह भी है तो ऐसा भी आप लिख सकते है as a boon as curse ठीक है तो ऐसी आपको छोटे-छोटे topics बनाने हैं और कुल मिला करके आपको यह देखिया आपका जैसे देखा जाया तो साथ आठ नौ पाइंट आपका हो गया और इसी के बारे में आपको फिर वर्डन करना है फर्स्ट में तो आपको जो फर्स्ट पीज हो गया इस तरह से रहेगा synopsis सबसे उपर में आपका topic रहेगा जैसे wonder of science तो wonder of science सबसे उपर में topic उसके बाद synopsis लिखेंगे उसके बाद point to point डालिए introduction फिर जो भी topics बोडी उसको आप लिखेंगे one two three करके उसके बाद last में आपका रहेगा conclusion तो ऐसे ही आपको निवन लिखने हैं अब next page में आप introduction लिखेंगे फिर introduction के बारे में एक paragraph में आपको l haga है जो भी चीज़े हैं क्या-क्या लिख सकते हैं फिर body में आप जो भी topic लेंगे शीर्व के बारे में लीखेंगे फिर इसके बारेимся के बारे में लास्ट में आपको conclusion लिखना और conclusion भी आपको एक ही paragraph में देने हैं बाकि जो आपको लगता है जैसे entertainment है थोड़ा बड़ा है तो क्या करेंगे आप दो paragraph में लिख लीजे या तीन paragraph में लिख लीजे तो ऐसे करके आपको लगए धाई सब वर्ट के आसपास लिखने हैं advantage importance of game and sports या फिर advantage of advantages of games and sports for us यह आपकी देखिए year में आए हुए हैं पिछली year में तो दोनों जो aces है काफी important है इन दोनों aces को सबसे पहले आप तयार करें और देखिए इसको कैसे तयार करने हैं इसमें भी देख लीजे सबसे front में आपको लिखने हैं synopsis उसके बाद introduction फिर some games and sports या पर body physical advantages, moral advantage and source of unity, release stress and conclusion last में conclusion देखिए इसको हमेशा याद रखिए first में introduction last में conclusion उसके बाद बीच में आपको जो भी लिखना जो भी topics आपके दिमाग में जो भी चीज़े हैं लाभानी नुकसान जो भी चीज़े हैं उसे आप बीच में लिखेंगे अब यह हमारा र लिखा है sports and games के बारे में कि क्या होता है कैसे होता है क्या क्या लाभ होते है यानि यह हमारे life में कैसे है यह हमारे life का इक हिस्सा है पार्ट है हमारे daily life का इक हिस्सा है तो ऐसे आप क्या करेंगे इंगलिस में अपने words का यूज करके grammar का यूज करके vocabulary का यूज करके आप जो प्रस्टे आप ईंट्रॉडगस लीए फिर टोपिक टोपिक्पिक सूर्ष के बारे में फोड़ासे लीए फिर निक्सट्रॉपिक लिखेंगे फिस्लिकॉल淦ेज फिर इस तरह से होगा, conclusion और introduction लगबग सेम ही होता है, introduction में आप intro करते हो, और conclusion में आप niscuss करते हो, niscuss it means उसके बारे पुरा सार को आप बताते हो, बहुती कम सब्दों में, games and sports not only make our body strong, but also enrich our character, they are the source of world unity, our government should give them due preference, तो इस तरह से आप niscuss में पूरे की जो टॉपिक है, टॉपिक का पूरा सार आप बता देते हो, समझा देते हो, तो यह इस तरह से आपका conclusion हो गया, तो I hope कि आप जो है, एसे writing कैसे करनी है, आप बहुत ही आसानी से समझ गये हैं, बड़ी आसानी समझ गये हैं, और कौन कौन से आपके exam में आते हैं, उसको एक बार और देख लेते हैं, तो दो ऐसे हमने देखा हुआ है, फिर देखा हुआ है, wonder of science, या फिर इसी को पूछ सकते है, advantage and disadvantage of science, ठीक है, अलग लग तरीके से आ सकता है, तो यह आप त्यार करिए सबसे पहले, उसके बाद आप importance of games, ठीक है, games and sports वाला, उसके बारे में आप देखिए, वो दूसरे नमबर पर वो है, उसके बाद देख लीजे, आप Indian festival के बारे में आ सकता है, my hobby आ सकता है, my hobby यह भी काफी आया हुआ है, आपकी year में, तो third priority आप दीजे, my hobby को, ठीक है, your best past time, उसके बाद आपको मैंने बता जया, तीन एसे, जो की most time भी है, first आपका wonder of science, उसके बाद sports and games वाला, उसके बाद आपकी my hobby, उसके बाद अगर आपके पास time है, तो आप देख लीजे, Indian festival दीपावली को, उसके बाद और कुछ-कुछ games, कुछ-कुछ चीज़े हैं, इसके बारे में तो हमने discuss कर लिया है, यह importance of trees, forest, यह वाला, यह भी आपकी year में आये हुए हैं, लेकिन सबसे, सबसे important जो तीन चीज़े हैं, उसको आप पहले करिए, यह वाला है environment, pollution, problem of pollution, pollutions related, तो इस तरह से आप जो है, सबसे पहले, तीन जो ऐसे हैं, जो ऐसा कि मैंने बताया हुआ है, उसको आप बढ़ी है, तयार कर करिए, उसके बाद आपके पास time है, तो आप इनको भी अच्छे से करिए, तो I hope कि आपको ऐसे writing का या यह video lecture काफी अच्छे से पसंद आया होगा, आप बहुत अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, लगातर पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि पढ़ाई से ही आप एक अच्छ student बन सकते हैं, जब आप अच्छे नंबर ले करके आएंगे, तब हमें काफी गर्व महसूस होगा, इसलिए आप पढ़ते रहिए, हस्ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मैं भी लूँगा एक इंट्रेस्टिन लेशन के साथ, नेक्स वीडियो लेक्चर में, तब तक के लि झाल